Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन काल में दक्षिण भारत में जो कृषि कार्य था वह कैसा था, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो से पहले भी हमने कई वीडियो दक्षिणी भारत के बारे में बनाए हैं। तो कई बार क्या है कि एग्जाम में भी पूछ लेते हैं दक्षिण भारत के बारे में, तो आप हमारे वीडियोज़ को अच्छे से देखिएगा और यदि आपके पास कोई सुझाव हो तो आप सुझाव भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में दक्षिण भारत में कृषि कार्य कैसा था। संगम काल के बाद में दक्षिण भारत में कृषि का, का खूब विकास हुआ था। इस समय जंगलों की कटाई कर अधिकाधिक भूमि को कृषि योग्य बनाया गया। भूमि का स्वामी होना सामाजिक प्रतिष्ठा का सूचक था। अतः समाज के सभी वर्णों के लोग कृषि कर्म में रुचि लेने लगे। समाज के वे लोग जिनके पास काफ़ी भूमि होती थी, मजदूरों की सहायता से खेती करवाते थे। छोटे किसान स्वतः खेती करते थे। शूद्र वर्ण के स्त्री पुरुष खेतीहर मजदूरों के रूप में काम करते थे, जिन्हें बदले में अनाज दिया जाता था, ठीक है। भूमि की उर्वरता के आधार पर भूमि को कई श्रेणियों में बांटा गया था, जैसे उर्वरा भूमि, बंजर भूमि, परती भूमि, रेतीली, काली, पीली आदि <coughs> सॉरी आदि जो भाग हैं उसमें भूमि को बांटा गया था। अभिधानरत्नमाला नामक ये कोई ग्रंथ है, उसमें घास के मैदान वाली, सरकंडे वाली, वर्षा के जल से सींची जाने वाली, नदियों एवं तालाबों के जल से सींची जाने वाली आदि भूमियों का भी उल्लेख मिलता है। चोल लेखों से पता चलता है कि भूमि की श्रेणी को ध्यान में रखकर ही करों का निर्धारण किया जाता था। कई श्रेणियों की भूमि का उल्लेख भी हमें मिलता है। चालुक्य लेखों में सींची जाने वाली, बागवानी वाली और बंजर भूमि के अलावा काली मिट्टी तथा लाल मिट्टी वाली भूमि की विशेष रूप से चर्चा की गई है। सिंचाई वाली भूमि को भी उर्वरता के आधार पर कई किस्मों में बांटा जाता था। ब्राह्मणों को दान, जिसे अग्रहार भूमि भी कहा जाता था, तो ब्राह्मणों को दान में दी जाने वाली भूमि को ब्रह्मदेय, मंदिरों को दी गई भूमि को देवदान तथा भोजला भोजनालयों को दी गई भूमि को साल भोग कहा गया है। चोल शासक सुंदर चोल कालीन अनबिल अनुदान पत्र अनिरुद्ध ब्रह्म ब्रह्माधिराज नामक ब्राह्मण को दी गई भूमि का विवरण इस प्रकार प्रस्तुत करता है।
इस प्रकार वर्णित भूमि की सीमा को टीले बनाकर तथा नागफनी के पौधे रोपकर निश्चित कर दिया। इस भूमि में कई वस्तुएं जैसे फलदार वृक्ष, पानी, भूमि, कटिकाएं, सभी उगने वाले पेड़, गहरे कुएं, खुले मैदान, घास के मैदान, ग्राम स्थान, बलमी बल्मीक वृक्षों के चारों ओर बने चबूतरे, नहरें, खाइयाँ, नदियाँ तथा उनसे मिलने वाली वस्तुएं, तालाब, अनाजों के गोदाम, मछलियों के कुंड, मधुमक्खियों के छत्ते सहित दरारें, गहरे कुंड भी शामिल हैं। न्याय से प्राप्त आय, पान के पत्ते, हथकरघे के वस्त्रों पर लगने वाला कर, वह प्रत्येक वस्तु जिसे राजा प्राप्त कर सकता और उपयोग कर सकता है, ये ऐसी वस्तुएं इस व्यक्ति को दी जाएंगी। उसे उस भूमि में पक्की ईंटों के विशाल भवन बनवाने, छोटे बड़े कुएं खुदवाने, दक्षिणी लकड़ी तथा थूहर उगाने, सिंचाई के आवश्यकता अनुसार नहरें खुदवाने, फालतू पानी को सिंचाई के लिए तालाबों में एकत्र कराने का अधिकार होगा। उसकी भूमि से कोई अन्य पानी नहीं ले सकेगा। एत द्वारा पहले का आदेश बदल दिया गया तथा पुराना नाम और कर समाप्त कर करुणा मंगलम नाम से एक भोग ब्रह्मदेय अर्थात एक ही ब्राह्मण के भोग के निमित्त दिया गया भूमि अनुदान का प्रबंध कर दिया गया। इसी प्रकार राष्ट्रकूट सामंत शिलाहार वंशी रटराज के खारे पाटन ताम्र पत्रों में तीन गांवों के दान का विवरण है, जहां उनसे प्राप्त होने वाली समस्त आय के दान की भी बात कही गई है। गांव में चाट भाट का प्रवेश वर्जित था। मिरास ताम्रपत्रों के अनुसार गांव के दान उसकी धान्य और समस्त आय उसकी निधियों और निक्षेपों के साथ दिया गया था। राजकीय अधिकारी इसकी ओर किसी प्रकार की उंगली नहीं उठा सकते थे। गांव पर कोई कर अथवा बाधा नहीं लगाई जा सकती थी तथा सभी को इसका पालन करना पड़ता था। भारतीय इतिहास से स्पष्ट है कि अनुदान में दी जाने वाली भूमि करमुक्त होती थी तथा उसमें स्थित समस्त चारागाहों, खानों, वनस्पतियों, निधियों सहित आय के सभी स्रोतों पर दानग्राही का अधिकार हो जाता था। भारतीय इतिहास के प्रत्येक युग में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता को समझा गया है। सिंचाई अधिकांश वर्षा के जल से होती थी, चूँकि वर्षा प्रत्येक समय तथा आवश्यकता के अनुरूप नहीं होती थी, अतः शासकों द्वारा सिंचाई के कृत्रिम साधनों का प्रबंध करवाया गया। इससे पहले के समय में हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने पश्चिमी भारत में सिंचाई की सुविधा के लिए इतिहास प्रसिद्ध सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। शक महाक्षत्रप रुद्रदामन एवं गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के काल में उस झील के बाँध का निर्माण तथा पुनर्निर्माण करवाया गया था। इस परंपरा का अनुकरण करते हुए दक्षिण के शासकों ने भी कृषि को प्रोत्साहन प्रदान करने के लिए सिंचाई के साधनों की उत्तम व्यवस्था करवाई थी। सिंचाई अधिकतर नदियों द्वारा होती थी। नहरों की सहायता से नदियों का जल खेतों में पहुँचाया जाता था, किंतु ऐसी नदियों की संख्या कम थी जिनमें सदा जल भरा रहे। अतः स्थान स्थान पर तालाब खुदवाकर उनमें जल एकत्रित कर लिया जाता था। इनके रख रखाव की समुचित व्यवस्था की जाती थी। प्राचीन साहित्य तथा लेखों में जलाशयों के लिए वापित और तटाक शब्द मिलते हैं। वापी से तात्पर्य संभवतः छोटे जलकुंड से है, जबकि तटाक बड़े जलाशयों का द्योतक है। कुएँ खुदवाने की भी प्रथा थी। चोल शासकों ने कृषकों को पानी उपलब्ध कराने के लिए कावेरी नदी के तट पर कई बांधों का निर्माण करवाया था। लेखों में कई तालाबों का उल्लेख प्राप्त होता है। तो जो कई लेख हैं जिनमें कई तालाबों का उल्लेख हुआ उनके नाम देखिएगा, कलिनंगे, बाहुर, कुलय, चोलवारिधि आदि। चोलों द्वारा श्रीरंगपट्टम टापू के नीचे बनवाया गया बाँध सबसे महत्वपूर्ण था। तो श्रीरंगपट्टम टापू के नीचे जो बाँध बनवाया गया था ये किसने बनाया था? चोलों ने बनवाया था। इसकी लंबाई 1240 मीटर तथा चौड़ाई लगभग 20 मीटर थी। चोल लेखों से पता चलता है कि ग्राम सभा का एक मुख्य कार्य तालाबों का निर्माण तथा उनकी व्यवस्था देखना था। इसके लिए ग्राम सभाओं के अंतर्गत सिंचाई समितियां बनी हुई थी। पल्लव नरेश महेंद्र वर्मन ने महेंद्रवाड़ी में एक विशाल तालाब का निर्माण करवाया था। राजेंद्र चोल के समय में गंगई कोंड चोलपुरम में एक तालाब खुदवाया था। कल्याणी के चालुक्यों के समय में चेब्रोलू में एक तालाब का निर्माण करवाया था। इसके अलावा चैत्य तटाक, भीम समुद्र तटाक आदि का उल्लेख भी मिलता है। कदम्ब वंश के राजा काकुत्स्थ वर्मा के समय में एक तालाब का निर्माण करवाया गया था। होटर के पास लाल तालाब स्थित था। बीजापुर जिले के मेंटूर में रट सरोवर था। इसी प्रकार चिल चिलमकारू में खोदे गए एक तालाब का विवरण भी मिलता है।
चालुक्य राजाओं द्वारा बनवाए गए अनेक तालाबों का विवरण भी मिलता है। प्राचीन साहित्य में तथा लेखों में इसे अत्यंत पुनीत कर्तव्य बताया गया है। शासकों के अलावा सामंत, व्यापारी तथा अन्य धर्मप्राण व्यक्ति भी पुण्यार्जन हेतु तालाबों एवं कुओं का निर्माण करवाते थे। दक्षिण के विभिन्न भागों में कई प्रकार के अन्नों का उत्पादन होता था। तत्कालीन साहित्य से इस समय पैदा होने वाली विभिन्न प्रकार की फसलों जैसे चावल, सरसों, निवार, मसूर, ईख, गेहूं, जौ, मटर, मूंग, उड़द, तिल, जरतिल, नारियल, अलसी आदि के विषय में सूचना मिलती है। खाद्यान्न तथा दलहन की खेती के साथ साथ सब्जियों तथा व्यापारिक फसलों जैसे कपास और गन्ना का उत्पादन भी काफ़ी मात्रा में होता था। कुछ विशेष क्षेत्र अपने विशिष्ट उत्पादनों के लिए प्रसिद्ध थे। गुजरात तथा बरार में कपास, महाराष्ट्र तथा कर्नाटक में बाजरा, कोंकण प्रदेश में चावल की मुख्य रूप से पैदावार होती थी। मैसूर में चंदन, सागौन तथा आबनूस की लकड़ियाँ पैदा होती थी। नारियल दक्षिण भारत का प्रमुख उत्पादक था। मार्को पोलो नामक यात्री पांड्य देश में अदरक तथा दालचीनी की पैदावार का भी उल्लेख करता है। याकूत के विवरण से पता चलता है कि यहाँ की पहाड़ियों पर कपूर भी पैदा होता था। सामंतों की भूमिका। दक्षिण भारत में भूमि अर्थव्यवस्था में सामंतों का महत्वपूर्ण स्थान होता था। उनके पास विशाल भूखंड होते थे। सामंतों को अपने अधीन प्रजा से कर वसूलने तथा बेगार लेने का अधिकार होता था। उन्हें सेना रखने तथा प्रशासन संबंधी विशेष अधिकार होता था। वे मनमाने ढंग से जनता का शोषण किया करते थे। फलस्वरूप इस काल में खेती और मजदूरों की दशा अत्यंत दयनीय हो गई थी। किंतु ऐसा प्रतीत होता है कि पल्लव आदि राज्यों में सामंत शब्द का प्रयोग अधिकांशतः राजनैतिक दासता के लिए हुआ था। यहाँ सामंती अवधि तथा दायित्वों का जो आर्थिक अनुबंध है वो देखने को नहीं मिलता। सामंत शब्द का जो अर्थ प्रचलित है उस अर्थ में सामंती प्रथा का विकास बाद में हुआ। जहाँ तक भूस्वामियों का प्रश्न है, प्राचीन तथा पूर्व मध्यकालीन ग्रंथों से ऐसे संकेत मिलते हैं जिनसे भूमि पर राजा तथा व्यक्ति दोनों का स्वामित्व प्रमाणित होता है। कौटिल्य तथा मनु दोनों ही भूमि पर राजा के अधिकार का समर्थन करते हैं। अर्थशास्त्र से पता चलता है कि राज्य की ओर से कृषकों को कृषि करने के लिए भूमि प्रदान की जाती थी। यदि वह व्यक्ति ठीक से कृषि नहीं कर पाता था तो भूमि उससे लेकर दूसरे को दे दी जाती थी।
अर्थशास्त्र के टीकाकार भट्ट स्वामी ने भी लिखा है कि राजा का भूमि तथा जल दोनों पर अधिकार होता था। मनुस्मृति में कहा गया है कि राजा भूमि में गड़े हुए धन का आधा भाग प्राप्त करे, क्योंकि वह भूमि का स्वामी है। मनुस्मृति के टीकाकार मेधातिथि ने भी भूमि पर राजा का स्वामित्व स्वीकार किया है। सोमेश्वर, कात्यायन, मित्र मिश्र, लक्ष्मीधर जैसे पूरा मध्यकालीन लेखकों ने भी भूमि पर राजा के अधिकार को माना है। प्राचीन काल में राजा ने ब्राह्मणों, राज्य कर्मचारियों तथा अन्य लोगों को भूमि अनुदान दिए थे। इससे भी पता चलता है कि भूमि पर राजा का अधिकार था। ऐसे उल्लेख भी मिलते हैं जिनसे पता चलता है कि भूमि पर निजी स्वामित्व भी था। मनुस्मृति में एक स्थान पर लिखा गया है कि पुराविद लोग पृथ्वी को पृथु की पत्नी मानते हैं। ठूंठ पेड़ काट कर भूमि को समतल करके खेत बनाने वाले का खेत मानते हैं तथा पहले बाण मारने वाले का मृग मानते हैं। बृहस्पति, याज्ञवल्क्य जैसे स्मृति लेखकों ने भी भूमि पर निजी स्वामित्व को मान्यता दी है। एक अन्य स्थान पर मेधातिथि ने भी भूमि पर व्यक्ति के अधिकार को मान्यता दी है। हमें इस बात का भी पता चलता है कि प्राचीन काल में राजा के अलावा अन्य व्यक्ति भी भूमि का अनुदान करते थे। स्थानीय समुदाय अपनी भूमि मंदिरों को दान में देते थे और इस तरह भूमि निजी संपत्ति बन जाती थी। राष्ट्रकूट अमोघ वर्ष के समय एल पुणुस के 40 महाजनों ने एक पंडित को पचासी महत्तर भूमि दान में दी थी। सोनदत्ती में प्राप्त एक लेख से पता चलता है कि एक जैन मंदिर को 50 कृषकों की सहमति से भूमि अनुदान में दी गई थी। अतः इस संबंध में वास्तविकता यह प्रतीत होती है कि भूमि के ऊपर एक ही समय में राजा तथा व्यक्ति दोनों का स्वामित्व होता था। सिद्धांततः है यह राजा के पास होता था, किंतु उपयोग के लिए उसे व्यक्ति विशेष को सौंप दिया जाता था। इदरीसी लिखता है कि मालवार की पहाड़ियों में इलायची की खेती की जाती थी। इसी प्रकार इब्न सईद मालवार पहाड़ी पर गोल मिर्च के उत्पादन का उल्लेख करता है। मलय पर्वत पर चंदन तथा कोइलोन में नील का उत्पादन होता था। इस प्रकार दक्षिण भारत अपने विविध उत्पादनों के लिए प्रसिद्ध था। कहीं कहीं पर अकाल पड़ने का भी उल्लेख किया गया है। प्रबंध चिंतामणि में चालुक्य नरेश भीम के समय में पड़ने वाले अकाल का उल्लेख किया गया है। पेरिय पुराण से पता चलता है कि सातवीं शताब्दी में पांड्य राज्य में भी महान अकाल पड़ा था। चोल नरेश विक्रम चोल के समय में बाढ़ के कारण जीवन अस्त व्यस्त हो गया था। कुलोतुंग तृतीय के समय में पड़ने वाले एक बड़े अकाल की सूचना तंजोर के लेख से मिलती है। ऐसी कठिन स्थिति में शासकों द्वारा कर माफ कर दिए जाते थे तथा अन्य राहत के कार्य किए जाते थे।
तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने दक्षिणी भारत की जो कृषि कार्य है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। और यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो आप हमें लाइक और शेयर करें तथा कमेंट बॉक्स में।